नमस्कार दोस्तों, एक महीने के लंबे इंतज़ार के बाद फाइनली आज NTA ने NEET 2021 की OFFICIAL ANSWER KEY जारी कर दी और उसके साथ साथ जो OMR SHEET है उसको भी साइट पर अपलोड कर दिया है। और हम इस वीडियो में देखेंगे कि किस प्रकार हमें उस ANSWER KEY को चैलेंज करना है, साथ साथ OMR SHEET को किस प्रकार हम चैलेंज कर सकते हैं। यदि हम बात करें कि कितने रुपए लग रहे हैं, तो यदि आप चैलेंज करना चाहते हैं ANSWER KEY को, तो पर आंसर मतलब पर क्वेश्चंस आपको एक हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे। और यदि आप OMR SHEET को चैलेंज कर रहे हैं, ठीक है, तो आपको पर क्वेश्चन दो सौ रुपये पे करने पड़ेंगे। ये जो चैलेंज है आप पंद्रह अक्टूबर 2021 से लेकर सत्रह अक्टूबर 2021, मतलब दो दिन का आपके पास टाइम है। सत्रह अक्टूबर रात नौ बजे तक आप चैलेंज कर सकते हैं, उसके बाद आप चैलेंज नहीं कर सकते। यदि आप चैलेंज कर देते हैं, आप सब कुछ सेव कर लेते हैं, आपको केवल फीस जमा करना है, तो फीस जमा करने के लिए आपको एक घंटे और अर्थात दस बजे का टाइम दिया गया है। कहने का मतलब ये है कि आप चैलेंज नौ बजे तक कर सकते हैं, लेकिन आप फीस एक घंटे बाद तक जमा कर सकते हैं, रात दस बजे तक जमा कर सकते हैं। अब आप फीस जमा कैसे कर सकते हैं? आपके पास डेबिट कार्ड होना चाहिए, ठीक है, या क्रेडिट कार्ड होना चाहिए, या फिर नेट बैंकिंग आपके पास होनी चाहिए, या पेटीएम के द्वारा आप पेमेंट कर सकते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कि किस प्रकार हम चैलेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए नीट ने, NTA ने पूरा बताया है। उसके पहले थोड़ी सी बात और देख लेते हैं कि जब आप चैलेंज करेंगे तो फिर उसके बाद की प्रोसेस क्या होगी। आपके चैलेंज करने के बाद एक एक्सपर्ट टीम बैठेगी जो आपके द्वारा जो आपने जो चैलेंज किया उसको जांचेगी, और यदि वो चैलेंज सही पाया जाता है तो एक रिवाइज ANSWER KEY जारी होगी और उसी के आधार पे आपकी फाइनल काउंसलिंग होगी, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि यदि कोई क्वेश्चन गलत है, यदि आपका इंस्टीट्यूट उसको चैलेंज कर रहा है और बहुत से बच्चे चैलेंज कर रहे हैं, तो आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यदि वो सही पाया जाता है चैलेंज तो रिवाइज ANSWER KEY सबके लिए जारी होगी, ठीक है। और यदि आप इंडिविजुअली करना चाहें तो आप कर सकते हैं। दूसरी बात यह है कि यदि आप चैलेंज करते हैं तो उस आपका चैलेंज एक्सेप्ट हुआ है या एक्सेप्ट नहीं हुआ है, उसके सापेक्ष NTA कोई अलग से नोटिफिकेशन आपको नहीं देगा, ठीक है। ये बातें हो गई। अब हम लोग देखते हैं कि किस प्रकार हम लोग चैलेंज करेंगे। यदि आप ANSWER KEY चैलेंज करना चाहते हैं तो आप NTA की साइट पे जाएंगे। NTA की साइट जो है ये है NEET dot N T A dot N I C dot in. यहाँ पे जाने के बाद आप ANSWER KEY CHALLENGE पे क्लिक करेंगे, वो अपना बुकलेट कोड जो होगा आप उसको सिलेक्ट करेंगे, एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के आप लॉगिन कर जाएंगे। उसके बाद आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, बॉटनी और जूलॉजी, ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी सभी के प्रश्न आपको पचास पचास के फॉर्मेट में दिखाई पड़ेंगे। अब आपको क्या करना है, यदि आपको कोई क्वेश्चन पर डाउट है आपको उस क्वेश्चन को सिलेक्ट करना है।
सिलेक्ट करने के बाद आपको आ, तीन ऑप्शन और दिखाई पड़ेंगे। एक ऑप्शन और रहेगा जिसको आयोग ने सही माना है, उसके साथ साथ तीन ऐसे चौकोर खाने और दिखाई पड़ेंगे। आप उनमें में से किसी एक पर टिक मार सकते हैं, ठीक है। यदि आपको लगता है बी सही है तो आप बी पे मार दीजिए, ठीक है। यदि आपको लगता है कि नहीं बी और सी दोनों सही है, आप दोनों पे मार आ, सही का निशान मार सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि कोई एक प्रश्न है उसका एक ही विकल्प सही हो। यदि आपको लगता है कि दो विकल्प सही है या तीन विकल्प सही है, केवल एक ही गलत है, तो आप उस पर टिक मार सकते हैं। लेकिन इसके अगेंस्ट आपको सोर्स देने होंगे कहाँ से आपने इसको सही या गलत किया है। तो जो आप सोर्स देंगे उसको क्या करेंगे, एक पीडीएफ में उसको क्या करेंगे आप एक सभी डॉक्यूमेंट का एक सिंगल पीडीएफ बनाएंगे, उसके बाद उसकी साइट पे आप अपलोड कर देंगे। अपलोड करने के बाद जो आप चैलेंज किए हैं वो आपको स्क्रीन पर दिखाई पड़ने लगेगा, आप उसको सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद आप आपको फाइनली फ़ी सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है। अब आपको फ़ी कितना देना पड़ेगा वो पहले ही बताया था कि एक क्वेश्चन के पीछे आपको एक हज़ार रुपये पे करने पड़ेंगे। यदि आपने एक ही क्वेश्चन चैलेंज किया तो आपको एक हज़ार, यदि आपको दो से ज़्यादा किए हैं तो आप जितने किए हैं उन्हीं को एक हज़ार से गुणा, मतलब तीन क्वेश्चन तो तीन हज़ार रुपये आपको पे करने पड़ेंगे। और पे करने के लिए आपके पास debit card, credit card, net banking या पेटीएम होना चाहिए। उसके बाद जब आपका चैलेंज एक्सेप्ट हो जाए, ठीक है, पेमेंट सक्सेसफुल हो जाए, तो आपको जो आंसर की जो आपने चैलेंज की उसकी रिसिप्ट जो है आपको डाउनलोड कर लेनी है। अब बारी आती OMR sheet आप कैसे चैलेंज करेंगे। तो OMR sheet challenge करने का मतलब ये है कि जो आपकी OMR sheet अपलोड की गई है उसके साथ साथ एक और क्या नाम है, रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स, ठीक है। एक जैसे एक आपकी OMR sheet यहाँ हो गई, एक OMR sheet आपकी दिखाई पड़ेगी, एक रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स। कहने का मतलब यदि आपको लगता है कि आपने पांचवें क्वेश्चन का बी लगाया, ठीक है, आपको ये लगता है पांचवें क्वेश्चन का आपने बी सही किया है लेकिन रिकॉर्डेड रिस्पॉन्स में सी दिखा रहा है, तो आप इसके अगेंस्ट क्या कर सकते हैं, आप चैलेंज कर सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको इसके लिए पर क्वेश्चन दो सौ रुपये पे करने पड़ेंगे, ठीक है। इसमें भी प्रोसेस वही है, आप NEET dot N T A dot N I C की साइट पे जाएंगे, ठीक है, आप इस साइट पे जाएंगे, यहाँ से एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के आप लॉगिन कर जाएंगे। OMR चैलेंज लिंक पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको सभी क्वेश्चन दिखाई पड़ेंगे। आपको अपने OMR के द्वारा आपको जो रिकॉर्डेड रिस्पांस उसको मिलान कर लेना है। यदि कोई ऐसा है कि जो गलत है तो आप उसके अगेंस्ट क्या कर सकते हैं, चैलेंज कर सकते हैं। और चैलेंज करने के बाद आप क्या करेंगे, फिर वही करेंगे, आप सबको सेव कर लेंगे। जब सबको सबमिट हो जाए तो आप उसको सेव कर लेंगे। सेव करने के बाद आप फाइनली फ़ी पेमेंट करेंगे। फ़ी पेमेंट करने के लिए आप जितने आप चेंज जितने चैलेंज करेंगे उसके हिसाब से 200 से आप मल्टीप्लाई करेंगे और आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड या नेट बैंकिंग या पेटीएम के थ्रू आप पेमेंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार आपने ANSWER KEY को भी चैलेंज कर लिया और OMR SHEET को। यदि आपको इसके बाद भी कोई दिक्कत है, परेशानी है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका उत्तर ज़रूर दूंगा। और इसके साथ आप लोग के लिए एक और सूचना है, काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना यूपी वालों के लिए। सबसे मुख्यतः ये है कि यूपी में आज आ, सभी महत्वपूर्ण जितने भी समाचार पत्र हैं उनके लिए उनमें फ्रंट लाइन पे एक न्यूज़ था कि यूपी में नौ नए मेडिकल कॉलेज जो इस सत्र से चलने वाले थे उनमें से सात को जो एनएमसी है, नेशनल मेडिकल कमीशन, उसने हरी झंडी दे दी है, दो को भी नहीं दी है। ठीक है, मैं उस न्यूज़ को आपको दिखा देता हूँ। तो वह न्यूज़ ये है कि यूपी में सात मेडिकल कॉलेज को एनएमसी ने मंजूरी दे दी है। ठीक है, सात मेडिकल कॉलेज को एनएमसी ने मंजूरी दे दी है और ये इन सातों मेडिकल कॉलेज में पर पर मेडिकल कॉलेज सौ सौ सीटें, इस प्रकार आपके इस साल सात सौ सीटें तो बढ़नी तय हैं। ठीक है, तय क्या हो चु बढ़ चुकी हैं। और दो मेडिकल कॉलेज, एक आपका फतेहपुर का है, एक जौनपुर का, ये इन दोनों को मंजूरी नहीं मिली है। फतेहपुर वाले में दस्तावेज पहुंचा नहीं पाई थी सरकार एनएमसी को, और दूसरी जो जौनपुर वाली है उसमें कुछ निर्माण कार्य अभी अधूरा है और ये अनुमान लगाया जा रहा है कि नवंबर तक ये भी पूरा हो जाएगा। यदि ये भी 200 सीटें जुड़ जाती हैं तो इस साल यूपी में 3900 सीटों पर कुल काउंसलिंग होगी। तो बस इतनी आज के लिए न्यूज़ थी, आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।